नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। बिहार के वरिष्ठ पत्रकार अरुण पांडे जी हमारे साथ हैं। देखिए, राजनीति में सब कुछ यूं ही नहीं होता, या कुछ भी राजनीति में यूं ही नहीं होता। अब अरुण पांडे जी हमारे साथ हैं। आज की जो खबर है, खबर कुछ खास नहीं है, लेकिन खबर है बड़ी। तेजस्वी यादव आज पहुंचे थे मंदिर, उनकी पत्नी Rajshree Yadav उनके साथ थी, पूजा अर्चना भी की है। आज सोमवार का दिन है, सावन की सोमवारी है, काफ़ी पवित्र दिन है और राजवंशी नगर में जो हनुमान मंदिर है वहीं पहुंचे थे, पूजा की है और लोगों की सेवा की है। जो निर्धन होते हैं उन्हें बिठाकर खिलाया भी है। वो तस्वीरें हम दिखा रहे होंगे, पहले हम तस्वीरें दिखाते हैं, चाहते हैं पहले वो तस्वीरें दिखाएं अपने दर्शक को। वो तस्वीरें आप देखिए, तेजस्वी यादव अपनी पत्नी Rajshree Yadav के साथ पहुंचे थे, उनकी बिटिया कात्यायनी भी उनके साथ थी और पूजा अर्चना की है। पूजा अर्चना करना अच्छी बात है और सेवा परमो धर्म, सेवा तो करनी चाहिए निर्धनों की, सभी को खाना खिलाया है। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं सर, लोग भी देख रहे हैं।
हाँ बिल्कुल। ये देखिए,
क्या लगता है, क्या ये क्या यूं ही तो नहीं हुआ है?
अब देखिए, बिहार के एक प्रमुख सियासी परिवार की बहू है, लालू जी की, राबड़ी देवी की बहू ना है, और विपक्ष के नेता विधानसभा में जो खुद डिप्टी चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं, उनके यहाँ उनकी पत्नी है।
हम्म, हम्म, दो दो बार। हम्म,
ये पब्लिक अपीयरेंस है।
हम्म,
अभी तो आज आपने देखा गरीबों की सेवा करते हुए दिखाया, व्रत की थी, आज सोमवारी है ना।
हम्म,
इसके पहले भी आप देखिए वो राबड़ी देवी के साथ चक्की पीस रही थी।
घर में जांता चला रही थी।
हाँ, मतलब अब जो बैकग्राउंड रहा है, अब वो घर में एक कुशल गृहिणी भी, ये तो अब अतीत की बातें हो गई।
हम्म,
लोग घर में पहले चावल कूटते थे, चक्की से आटा पीसते थे, सत्तू पीसते थे। अब राबड़ी जी तो एक ग्रामीण परिवेश से वो पली बढ़ी मुख्यमंत्री हुई, लेकिन अब देखा है आपने बहू को भी चक्की पीसते देखा, क्या दर्शाता है?
हम्म,
ये पब्लिक अपीयरेंस है। अब वो ये सब कुछ कर सकती है। आपको याद होगा, आप चर्चा जब जिस परिवार, मैंने आपका सियासी परिवार की बहू है, उस सियासी परिवार में तो आप देखिए मुख्यमंत्री, केंद्रीय मंत्री, विपक्ष के नेता, सांसद, विधायक, और, और आगे जोड़ें यदि लालू जी के उस ससुराली परिवार से जोड़ें, साधु सुभाष की भी तो हाँ, सब है।
विधायक, तो राज्यसभा लोकसभा सब हो जाएगा। हम्म,
अब तो फिर कल होकर के कहीं विधानसभा, विधान परिषद, राज्यसभा में या लोकसभा में, अभी लोकसभा में भले ही रोहिणी लड़ी, चर्चा होने लगी थी ना कि कहीं अब तेजस्वी की धर्मपत्नी भी चुनाव लड़ सकती हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
अब तो 2025 ना आ रहा है चुनाव, आप इंतजार कीजिए।
हम्म।
अभी कोई हाँ कहीं नहीं मिल सकती है इससे क्यों?
ये तस्वीर भी देखने को मिल सकती है, ये संभव है?
और संभव की बात करते हैं तो तय करना है, जिस दिन तय हो गया तो वो चुनाव भी लड़ेंगे। इसमें कोई अब बुराई भी नहीं है, इसमें बुराई भी हम नहीं मानते हैं इसको। परिवारवाद की बात आप करेंगे, इससे अब कौन सा दल, कौन नेता छूता है बताइए ना हमको। अभी 4 सीट के लिए असेंबली चुनाव का उपचुनाव होगा, उसमें 3 सीट पर परिवारवाद ही दिखेगा।
चाहे वो जीतन मांझी जी की बहू लड़े या बेटा लड़े, सुरेंद्र यादव का सुपुत्र लड़े, और फिर चाहे जगदानंद सिंह राजद के प्रदेश अध्यक्ष हैं उनका सुपुत्र लड़े।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए वो एक सियासी परिवार के बहू के लिए ये एक अच्छा, लोगों को अच्छा भी लगेगा।
मतलब आपको लगता है कि तेजस्वी यादव काफ़ी परिपक्व हो चुके हैं, काफ़ी मंझे मंझाए नेता हैं, पब्लिक अपीयरेंस सब करा रहे हैं, पब्लिक के बीच ले जा रहे हैं, जनता के बीच ले जा रहे हैं, लोगों से मिलवा रहे हैं, अब राजनीति में एंट्री वो करा भी सकते हैं।
मैंने तो मैंने आपसे यही कहा कि इससे क्यों इनकार किया जा सकता है, इनकार करने की बात नहीं है।
हम्म।
अच्छा लगा, लोगों को भी अच्छा लगेगा।
हम्म।
इसलिए अब वो तो कल होकर के जो लोग जाएंगे वहाँ, अब वो अभी वो दिन, अब फिर जिस दिन पब्लिक इंटरेक्शन तेजस्वी का बढ़ेगा तो बहुत लोग जाएंगे जो तेजस्वी से मिलने, तो उनसे भी मिलेंगे लोग।
हम्म।
ये होता ही ना, घर में इसी ढंग से सियासी परिवार में लोग आगे बढ़ते हैं।
हम्म।
ये अब इंदिरा जी का ज़माना देखिए, जवाहरलाल नेहरू के बाद इंदिरा जी, इंदिरा जी के बाद फिर राहुल, संजय, सब ने, और फिर उसके बाद उसके पहले राजीव।
हम्म।
तो सियासी परिवार में तो कोई इसको देखने को मिलेगा तो कोई ये हाँ हाँ बिल्कुल, इस कुछ
तो राजनीति और राजनीतिक संभावनाओं का खेल भी है, कुछ भी हो सकता है और कुछ यूं ही नहीं होता। मतलब ये जो पब्लिक अपीयरेंस हो रहा है, बार बार पब्लिक के बीच जा रही हैं, अच्छी बात है, लोगों से मिलना चाहिए, ये यूं ही तो नहीं हो रहा है।
नहीं, यूं ही अभी इसमें बुराई नहीं, अभी आज तो खैर खास दिन था तो इसको इस रूप में देखिए, लेकिन वो हाँ ऐसे ही बढ़ता ही है।
हम्म। धीरे धीरे ऐसे संकेत और मिलेंगे। चलिए एक बात हम कहते हैं, बेचैनी थोड़ी सी BJP की बढ़ गई है, इसलिए क्योंकि सरयू राय को कल जेडीयू में शामिल कराया गया। संजय झा, अशोक चौधरी, श्रवण कुमार, तमाम नेताओं ने उन्हें शामिल कराया जेडीयू में। झारखंड का विधानसभा चुनाव इसी साल होना है, BJP की बेचैनी तो बढ़ गई होगी, थोड़ी असहज हो गए।
देखिए, BJP का सहज होना, सरजू राय देखिए बिहार में जैसे नीतीश कुमार का एक चर्चा करते हैं ना आप कि राजनीति के चाणक्य हैं, तो तो हंड्रेड परसेंट बिहारी नहीं थे।
हम्म।
सरजू राय कहाँ के रहने वाले हैं? बिहार, यहीं बिहार विधान परिषद में भी मेंबर थे। और अब हाँ, झारखंड में जाने के बाद अब वो तो जायंट किलर न कहिएगा।
बक्सर के रहने वाले हैं।
पिछला 2019 का चुनाव जरा याद कीजिए, Raghubar Das sitting chief minister थे, उनको हराया निर्दलीय चुनाव लड़के, उसी सरकार में वो मंत्री भी थे, मुद्दा उठाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब राबड़ी यदि उस समय रघुवर दास की गवर्नमेंट जो थी, चीफ मिनिस्टर सहित उनके काम काज, हालांकि वो सरकार में मंत्री भी थे और वो लड़े जमशेदपुर से चुनाव, उसी क्षेत्र से बगल के एक पूरब एक पश्चिम वाली सीट थी।
हम्म। हम्म।
तो अब रघुवर दास को जब टिकट नहीं दिया भाजपा ने, इस हाँ जमशेदपुर की बात कर रहे हैं, तो फिर वो रघुवर दास की कंस्टिट्यूंसी से चुनौती दे डाली उन्होंने निर्दलीय।
जमशेदपुर की बात कर रहे हैं। हम्म।
और जो हालत हुई कि आज BJP की सरकार ही वहाँ पार्टी कहाँ चली गई। तो इसलिए अब रघुवर दास का फिर BJP में आना, नीतीश जी से उनके बड़े करीबी रिश्ते कोई आज के नहीं हैं।
सरयू राय के।
हाँ, सरजू राय की। और वो एक बार यहाँ आए थे भी पिछले दिनों, जब कभी आप सोचिए झारखंड में इतना प्रभावशाली रहा है कि मेरी जानकारी सरजू राय की सिफारिश पर कई यहाँ नियुक्ति हुई, किसी आईएएस अधिकारी की, कोई राजनेता को भी पद मिला है यहाँ, उसमें भी सरजू राय की भूमिका रही है। बड़ा नीतीश जी वो पुराने लगाव के कारण बड़ा उन्हें प्यार स्नेह देते हैं।
अब उन्होंने चुनाव हारने के बाद वो चुनाव जीत गए ना जमशेदपुर से जब, इसके बाद भारतीय जन मोर्चा उन्होंने बनाया था, खुद तो निर्दलीय थे।
हम्म।
अब उन खुद BJP में शामिल हो गए, पहले तो नीतीश जी से मिलकर गए थे, कल वो संजय झा जो कार्यकारी अध्यक्ष हैं जदयू के, उनके सामने वो शामिल हो गए। अब उनकी पार्टी का विलय होगा जदयू में, जब पार्टी का संस्थापक है।
नहीं, विलय कर दिया है जो जानकारी है।
हाँ हाँ अभी तो शामिल हुए तो विलय भी अब एक प्रोसेस है।
तो आपको लगता है कि नीतीश कुमार ने ये जो किया है, क्योंकि वो तो कह रहे हैं कि गठबंधन में हम चुनाव लड़ेंगे झारखंड में।
देखिए एक तो उसी कंज, हाँ नहीं नहीं देखिए, हाँ हाँ तो उसी की देखिए अब तो बारह सीट की दावेदारी की है जदयू ने कि हम वहाँ लड़ें, और सरजू राय अब जिस सीट से सिटिंग है वहाँ से उनकी दावेदारी भी स्वाभाविक है।
हम्म। हम्म।
और अब वो जदयू वो स्थिति नहीं है जो पिछले वर्षों में आप देखा करते थे। अब तो जदयू का जो महत्व हो गया है, अभी रोल हो गया।
केंद्र से लेकर केंद्र की सत्ता से लेकर बिहार की सत्ता तक।
हाँ हाँ के तो वही कहते हैं, अब तो मेकर की भूमिका में ना है, तो अब जदयू के दावे की उसके उसकी मांग की अनदेखी नहीं की जा सकती।
हम्म।
एक दूसरा एक और चीज़ देखना हो, झारखंड की राजनीति में एक सरजू राय सरीखे चेहरे की भी जरूरत थी जदयू को। वहाँ खीरू महतो अभी सांसद जो बिहार से ही बनाए गए, राज्यसभा के मेंबर हैं, वो वहाँ झारखंड के अध्यक्ष हैं। तो वो चमक दमक तो जदयू का वहाँ है नहीं। एक अब सरजू राय के आने के बाद से एक स्थिति बदलेगी। वो भी ठाकुर समाज से आते हैं, मतलब राजपूत हैं, और पूरा वो धनबाद, बोकारो, जमशेदपुर जो इलाका है ना, बिहार से बहुत सारे लोग जा बसे हैं। और आज भी बहुत ही करीबी रिश्ता है बिहार के लोगों से, बिहारियों से सरजू राय का, उसका भी वहाँ उनको लाभ मिलता है। तो सरजू राय जब बने हैं तो एक तो BJP पर अब जदयू का झारखंड में एक दबाव प्रेशर के लिए भी एक चेहरा होंगे वो, और BJP में केंद्र में भी बहुत सारे नेताओं से सरजू राय का एक्सेस अच्छा संबंध रहा है।
हम्म। चुनाव लड़ेंगे जेडीयू के साथ ही BJP के लोग गठबंधन
हाँ हाँ, ये तो वहाँ की अभी मैंने देखा कल ही झारखंड नहीं घटना नहीं है।
तय है। नहीं, इस इस घटना के बाद भी सरयू राय के मिलन होने के बाद भी।
देखिए ये एक बात ही कह, कह सकते हैं कि नीतीश जी अब किसी के दबाव में नहीं दिखते हैं। सरजू राय को मिलाना पार्टी में ये स्पष्ट है कि जिस सीट से वो एमएलए रहे हैं वो सीट अब रघुवर दास तो अभी अब उड़ीसा के राज्यपाल न हो गए, अब जिस सीट से वो सीएम हुआ करते थे उस सीट पर आज सरजू राय मेंबर हैं विधानसभा में, उस सीट पर उनकी दावेदारी भी स्वाभाविक है।
हम्म। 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 जेडीयू BJP साथ ही रहेगी।
हाँ, जेडीयू को साथ रहना है, जो बारह सीट की दावा, अब उसमें सीट को लेकर कुछ मोल जोल होगा। अब उसमें अभी तो जो सीटें मांगी है वहाँ जदयू ने, वो सब वही सीट मांगी है जहाँ जदयू सिर्फ यही सीट है।
अच्छा, लोग कहते हैं कि सरयू राय है हिम्मत वाले, चारा घोटाला का जब उद्भेदन हुआ था उसमें एक नाम ये भी
नहीं नहीं, ये सब तो रहा है उनका, ये सभी से ही छवि रही है उनकी।
नहीं, इसी के बारे में हम कुछ जानना चाहेंगे, जब चारा घोटाला का उद्भेदन हुआ था तो सरयू राय, शिवानंद तिवारी, सब लोगों का नाम था।
हाँ, लालू जी से यहाँ कुछ चीज़ बातों पर अनबन हो गया था, आपको याद होगा सिटीजन काउंसिल में भी थे वो।
हम्म।
तो जब वो हटाए गए तो सरजू राय के पास साक्ष्य और लड़ने का मादा है।
हम्म।
तो जिन लोगों की चर्चा आपने की, लोग हाई कोर्ट गए और वो पिटीशन वही था, इन्हीं लोगों के पिटीशन पर रंग लाई कि भाई चारा घोटाले की सीबीआई जांच हुई, हाई कोर्ट ने मॉनिटरिंग की, और नतीजा आपके सामने है कि लालू जी को चार बार उसी केस में कन्विक्ट हो गए, सजाप्ता हो गए।
हम्म। हम्म।
तो सरजू राय एक लड़ाकू छवि वहाँ भी
यानी कि दो सीएमओ को अब तक बर्बाद किया है, रघुवर दास और लालू प्रसाद यादव।
नहीं, बर्बाद तो अपने कारण से न होता है।
मतलब हाँ मतलब
हाँ कहिए कि लड़ा उन्होंने, यही छवि है।
लड़ाई लड़ हम्म
जेंट किलर अभी मैंने बात की थी आपसे कि जेंट किलर की न छवि हो गई सरजू राय की, बनाई अभी छवि निर्दलीय।
हम्म
बताइए उसी सरकार में मंत्री हो और चीफ मिनिस्टर के खिलाफ चुनाव लड़े निर्दलीय और जीत जाए चीफ मिनिस्टर, हार जाए उसकी सरकार की भत पीट जाए, मतलब भाजपा की भत पीट गई वहाँ।
हम्म हम्म हम्म
तो सरजू राय का आना मैं मानता हूँ कि झारखंड में अभी नवंबर इसी साल चुनाव होने हैं, तो अब जदयू वहाँ अपना अपनी स्थिति दिखाएगा, एनडीए में रहकर अपनी हिस्सेदारी खोजेगा और स्वाभाविक रूप से BJP अब वो स्थिति नहीं है कि नकार सकती है, इग्नोर कर सकती है। जदयू का दावा के अनुरूप भले बारह सीट नहीं मिले, लेकिन सीटें भी देनी हो।
हम्म।
और सरजू राय की जहाँ तक सीट है, उस सीट पर तो सरजू राय की दावेदारी स्वाभाविक बनती है।
देखिए, अरुण पांडे जी हमारे साथ है, क्या कुछ उन्होंने खुलकर बताया है हमने आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश की है। Rajshree Yadav भी आगे आने वाले समय में राजनीति में उतर सकती हैं, चुनाव लड़ेंगी, ये संकेत मिलने अब शुरू हो चुके हैं। और BJP की बेचैनी तो बढ़ा दी नीतीश कुमार ने सरयू राय को जेडीयू में शामिल कराकर, साथ ही चुनाव लड़ेंगे, इस साल ही चुनाव होने हैं झारखंड में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।